सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। जिस प्रकार गुरुजी ने श्रावणी शिवरात्रि की पूजा हम लोगों से करवाई थी, श्रावणी शिवरात्रि के लिए pujansamgree बताई थी, उसी प्रकार गुरुजी ने धनतेरस की पूजा विधि बताई है और उसमें pujansamgree भी बताई है। यदि आप धनतेरस की इस पूजा को कर लेते हैं तो आपके घर में माता लक्ष्मी और विष्णु सदा के लिए विराजमान हो जाएंगे। कर्जे से आप पूर्णतः मुक्त हो जाओगे और साथ ही साथ धन की आपके ऊपर अपार कृपा होगी। पर यह विधि 5 दिवसीय है, यानी कि धनतेरस, रूप चौदस, दीपावली, गोवर्धन और भाई दूज, ये 5 दिवसीय पूजा है। शुरू होगी ये धनतेरस से। आज हम आपको धनतेरस की पूजा विधि बता रहे हैं, जो कि पूर्णतः गुरुजी ने अपनी कथा में बताई है। हमारी तरफ से इसमें कुछ भी अतिरिक्त जोड़ा नहीं गया है, ये केवल और केवल गुरुजी द्वारा बताई गई विधि है। आप भी pujansamgree नोट करके इस पूजा को कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर कीजिए, ताकि अधिक से अधिक लोग इस पूजा को कर सके और अपने दुखों को दूर कर सके, लक्ष्मी की प्राप्ति कर सके। इसमें लगने वाली सामग्री थोड़ी सी है। अभी तक आपने वीडियो शेयर नहीं किया ना, अधिक जल्दी से शेयर कीजिए अपने सभी मित्रों और व्हाट्सएप पे, सभी मित्रों के पास में और व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए इसको, वीडियो को लाइक कीजिए। नहीं तो फिर मैं आपको आधी पूजा बता के वीडियो यहीं बंद कर दूंगा, वीडियो बताऊंगा नहीं, मजाक कर रहा हूँ। चलो अब आपको पूजा विधि बताते हैं तथा ये पूजा किस प्रकार से करनी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो शादी में हल्दी और आटे से चौक बनाया जाता है, जैसा आपने भी कई बार देखा होगा शादियों में हल्दी और आटे से चौक बनाया जाता है, उसी प्रकार आपको भी हल्दी से और आटे से चौक बनाना है। इस प्रकार से चौक का निर्माण किया जाता है, जो कई माताओं ने किया होगा, कई माताओं ने किया होगा इस प्रकार चौक का निर्माण, तो आपको भी इसी प्रकार चौक का निर्माण करना है। बीच में आपको थोड़ी सी हल्दी डाल लेनी है और उस पर थोड़े से अक्षर डाल देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर एक चौकी रखनी है। यदि आपके पास में पट्टा हो या कोई और चौकी जैसी वस्तु हो, वह भी आप रख सकते हैं। चौकी रखने के बाद इसके ऊपर एक लाल वस्त्र बिछाना है, लाल कपड़ा बिछाना है। लाल कपड़ा बिछाने के बाद में एक थाली रखनी है। उस थाली में आपको कुमकुम से स्वस्तिक का निर्माण करना है। स्वस्तिक का निर्माण करने के बाद में आपको 2 सिक्के लेने हैं। एक सिक्का लेना है चांदी का और एक सिक्का लिखना है देसी कॉइन। ये 1 रुपये का सिक्का है। यदि आपके पास 2 का, 5 का, 10 रुपये का सिक्का हो, आप वह भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक सिक्का लेना है आपको चांदी का और एक सिक्का लेना है आपको देसी कॉइन। अब इसके बाद आपको क्या करना है, कुल सात दीप आटे के बनाने हैं, सात दीप आटे के बनाने हैं और एक दीप और। पहले सात दीपों की जानकारी देता हूँ। सात दीप बनाने हैं, इसमें घी डाल लेना है सभी दीपों में और लंबी बाती डाल लेनी है। घी और लंबी बाती डालने के बाद इन दीपों को आपको प्रज्वलित कर लेना है और प्रज्वलित करके कहाँ रखना है, जहाँ आप पूजा करने बैठ रहे हैं तो आपके उल्टे स्थान पर। जैसे आप इस स्थान पर बैठे हैं तो आपका मुंह इस साइड होगा, तो आपको आपके उल्टे हाथ पर इन दीपों को रख लेना है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। और एक दीप और जो कि तेल का दीप होगा, ये या तो आप आटे से बना सकते हैं या फिर मिट्टी का दीप भी रख सकते हैं। ये दीप आपके आपके राइट हैंड साइड पर होगा। जैसा आप इस साइड देख रहे हैं तो आपके सीधे हाथ पर ये दीप होगा। उल्टे हाथ पर आप सात दीप रखेंगे और सीधे हाथ पर आपको तेल का दीप रखना है। इसमें तेल डालना है, तेल डाल के प्रज्वलित करना है। जैसे ही आप कुमकुम के ऊपर सिक्के रख दें, यानी स्वस्तिक के ऊपर सिक्के रख दें, उसके बाद आपको ये दीप प्रज्वलित करने हैं। सात दीप उल्टे हाथ पर और एक तेल का दीप सीधे हाथ पर, सात दीप घी के। सारे दीप लंबी बाती के होंगे, कोई सा भी दीप गोल बाती का नहीं होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जब आप दीप प्रज्वलित कर दे तो जो ये सिक्के, इन सिक्कों पर थोड़ा सा जल का छींटा दीजिए। कुमकुम, चंदन, अबीर, रोली, मोली समर्पित कीजिए। वो समर्पित करने के बाद में आपको सिक्का उठाना है। सबसे पहले चांदी का सिक्का, चांदी का सिक्का उठाकर इसके ऊपर आपको मूली का धागा लपेटना है। उसके बाद आपको देसी कॉइन उठाना है। देसी कॉइन उठा के इसके ऊपर भी आपको मूली का धागा लपेटना है। मूली का धागा लपेटने मूली का धागा लपेटने के बाद ये सिक्के इस प्रकार से होंगे जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब मूली का धागा लपेटने के बाद में वापस आपको इसके ऊपर जल का छींटा देना है। जल का छींटा देने के बाद में सबसे पहले आपको चंदन, रोली, मोली, कुमकुम, अबीर और गुलाल। यदि आपके पास में अबीर और गुलाल नहीं हो, अबीर एक सफ़ेद कलर का पाउडर होता है जो कि आपको पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा। यदि आपके पास में अबीर ना हो और गुलाल भी ना हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं, आप कुमकुम और चंदन समर्पित कीजिए। कुमकुम और चंदन समर्पित करने के बाद इसमें अतिरिक्त जो और सामग्री लगेगी वह भी आप अभी नोट कर लीजिए। हल्दी की गांठ, साथ में कमलगट्टे और साथ ही साथ पीले किए हुए चावल, ये जो पूजा आप धनतेरस पे करेंगे उसी दिन पिसी हुई हल्दी और साथ में अमरबेल, साथ ही साथ में अमरबेल।
और साथ ही साथ चाहिए आपको अमरबेल। अमरबेल एक पीले कलर की बेल होती है जो कि आपको किसी वृक्ष पर मिल जाएगी, इसमें पत्तियां नहीं आती हैं। तो जब आप सिक्कों पर धागा लपेटने के बाद को धागा लपेटने के बाद मूली का धागा लपेटने के बाद थोड़ा सा जल का छींटा मारें। जल का छींटा मारने के बाद में आपको कुमकुम, अबीर, गुलाल समर्पित कर देनी है। उसके बाद में आपको क्या करना है, सबसे पहले पीले चावल लेने हैं। पीले चावल आपको आपके उल्टे हाथ पर रखने हैं और सीधे हाथ से दोनों सिक्कों के ऊपर समर्पित करते जाने हैं। दोनों सिक्कों के ऊपर समर्पित करते जाइए और साथ में बोल गणेश जी का स्मरण करते जाइए। हे गणेश जी, हे रिद्धि सिद्धि, हे माता लक्ष्मी, हे माता हे माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु, भगवान भोले शंकर, माता पार्वती, इन सबका स्मरण करते जाइए। और जो पीले चावल आपको दोनों सिक्कों के ऊपर समर्पित करने हैं, दोनों सिक्कों के ऊपर समर्पित करिए। जब पीले चावल आप समर्पित कर दें, उसके बाद में आपको लेनी है हल्दी की सात गांठ। कितनी गांठ लेनी है? हल्दी की सात गांठ लेनी है। ये सातों गांठ आपको उन दोनों सिक्कों के ऊपर समर्पित करनी है। सात कमलगट्टे जो आपको दोनों सिक्कों पे समर्पित करने हैं। साथ ही साथ में अमर बेल के टुकड़े सात, अमर बेल के सात टुकड़े आपको समर्पित करने हैं। जब आप अमीर अमर बेल के टुकड़े समर्पित कर दे तो अमर बेल के टुकड़े समर्पित करने के बाद आपको लेनी है पिसी हुई हल्दी। पिसी हुई हल्दी को आपको दोनों हाथों में लेना है। दोनों हाथों में किस प्रकार? इस प्रकार से लेना है और इस प्रकार से हल्दी पकड़कर दोनों सिक्कों के ऊपर आपको बुरकनी है, छिड़कनी है। दोनों सिक्कों पर पिसी हुई हल्दी सात बार, सात बार आपको पिसी हुई हल्दी डालनी है। उसके बाद में आपको इसी प्रकार से क्या लेनी है, कुमकुम लेनी है और कुमकुम भी आपको सात बार ही डालनी है। कुमकुम भी आपको सात बार डालनी है। कुमकुम डालने के बाद में आपको आपके पास में जो भी मीठा हो, यदि आपने कुछ मीठा घर में बनाया हो तो वह मीठा माता के सामने रख दीजिए। यदि मीठा नहीं हो तो शक्कर, मीठ शक्कर हो, गुड़ हो, खड़ी शक्कर हो, जो भी हो, वह माता को समर्पित कर दीजिए, माता के सामने रख दीजिए कटोरी में। उसके बाद में माता से प्रार्थना कीजिए, हे माँ लक्ष्मी, हे आद्य लक्ष्मी, हे गजलक्ष्मी, आप हमारे घर में विराजमान होइए, हमारे दुखों को दूर कीजिए, हमारे कष्टों को दूर कीजिए माता, और हमारी ज़िंदगी में धन और वैभव की वृद्धि कीजिए। इस प्रकार माता लक्ष्मी से आपको प्रार्थना करनी है। और उसके बाद में आपको क्या करना है, अपनी झोली पसार कर फिर से माता लक्ष्मी को प्रणाम कीजिए, उस स्थान पर ढोक दे दीजिए, ढोक दे दीजिए। ढोक देने के बाद में आपको जो आपने सात दिए थे, सात दिए लिए थे, उन सात दियों से माता की आरती उतारनी है। माता की आरती उतारिए। माता की आरती उतारने के बाद में उन सातों दियों को आपके घर के अंदर रख देना है। एक दिया रसोई के अंदर रख दीजिए, एक दीपक आपके हॉल में रख दीजिए, एक दीपक तुलसी के पास, तुलसी के क्यारे के पास रख दीजिए, एक दीपक एक दीपक आपको वहाँ रखना है जहाँ आप आपके घर में लक्ष्मी रखते हैं, धन रखते हैं, एक दीपक वहाँ रख दीजिए। एक दीपक जो आपने एक तेल का दीप जलाया था, तेल का दीप जला रखा था, एक दीपक इस दीपक के पास में रख दीजिए और एक दीपक जहाँ आप पूजा करते हैं आपके घर में प्रतिदिन वहाँ पर रख दीजिए। इस प्रकार से इस प्रकार से ये पूजा संपन्न होती है। ये आपको पूजा धनतेरस की करनी है। कल हम आपको रूप चौदस की पूजा के बारे में बताएंगे कि गुरुजी ने किस प्रकार रूप चौदस की पूजा के पूजा का वर्णन किया है, उस पूजा को किस प्रकार करना है। साथ ही साथ एक विशेष बात, जब आप कमल गट्टे लेकर आएँ तो कमल गट्टे ज़्यादा लेकर आना, साथ ही मत लेकर आना, क्योंकि पाँचों दिन इन कमल गट्टों की ज़रूरत पड़ेगी। हल्दी की गांठ की भी आपको पाँचों दिन आवश्यकता पड़ने वाली है। साथ ही साथ अमरबेल भी पाँचों दिन आवश्यकता पड़ेगी। तो पाँचों दिन इन सभी सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप इन सामग्री को अतिरिक्त रखिएगा अपने पास में। अभी तक आपने वीडियो शेयर नहीं किया है, जल्दी से जल्दी वीडियो शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों के पास में इसकी जानकारी पहुंचे। इस प्रकार ये पूजा संपन्न कीजिए। संपन्न करने के बाद में माता से प्रार्थना कीजिए, हे माँ आद्य लक्ष्मी हमारे घर में सदा विराजमान हुई है। और पूजा करने के बाद में भगवान भोलेनाथ को प्रणाम कीजिए। इस प्रकार ये पूजा समाप्त हो जाती है। अब हम कल आपको रूप चौदस की पूजा का वर्णन करेंगे। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।